हेलो दोस्तों, welcome to Civilmantraa. आज का दोस्तों जो हमारा टॉपिक है वह है Movable pulley। कि Movable pulley हमारी होती क्या है। इसके पहले दोस्तों ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया हुआ है कि हमारी फिक्स पुली क्या होती है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है दोस्तों तो जरूर देख लें कि आखिर फिक्स पुली क्या होती है। फिलहाल इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Movable pulley को। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आइए डिस्कस करते हैं। देखो दोस्तों, पहले हम बात करते हैं कि Movable pulley आखिर होती क्या है। Movable pulley हम दोस्तों उसे कहते हैं which can move up and down its block. जो पुली मूव हो सके ब्लॉक के पूरे सहारे, वह हमारी कहलाती है Movable pulley. कहने का मतलब अगर मैं डिफिनीशन लिख दूं तो ए पुली, कुछ लोगों को डिफिनीशन सही लगेगी दोस्तों, इसलिए मैं डिफिनीशन लिख देता हूं। A pulley which can move up and down. ये पुली क्या हो रही है, अप एंड डाउन हो रही है। ओके, विथ कैसे, its block in card is called movable pulley. तो उसे दोस्तों हम कहते हैं Movable pulley. ये तो हो गई Movable pulley की जनरल डेफिनेशन। अब देखते हैं कि इस पॉइंट में हमने क्या क्या किया हुआ है। देखो यह हमारी क्या है, जनरली रोप है। एक पुली हमारी ये है जिसको मैंने बी नाम दिया हुआ है, और एक पुली हमारी ए है, जो दोनों एक ही रोप से क्या है, सपोर्टेड है, पूरी लगी हुई है। पुली क्या है, स्मूथ है। इसका जो पुली में हमारा टेंशन है वह कितना है, टी है। अब देखो एक चीज, अगर ये टी है, ये टी है, अगर टोटल टेंशन देखा जाए इसमें इसमें, तो यहाँ हमें टेंशन कितना मिलेगा, पूरा टू टी के बराबर मिलेगा ना, टू टी। इसलिए मैंने यहाँ टेंशन टू टी दिखाया हुआ है। अभी किस तरह है वो भी दोस्तों डिस्कस करेंगे। अब देखो ये हमारा क्या है, डब्लू है, जो Movable pulley में हमने लगाया हुआ है। इस वेट को हमें क्या करना है, एक तरीके से उठाना हुआ है। ये पुली हमारी क्या है, फिक्स पुली है। ये कैसी है, यहाँ फिक्स है, और ये पुली हमारी क्या है, Movable है। या फिर हम एक चीज और देख, देख सकते हैं, ये हमारा एक कॉम्बिनेशन है फिक्स पुली का और Movable pulley का। ओके, तो जब हम इसमें पी एफर्ट अप्लाइड करते हैं इस रोप पे तो क्या होता है, तो होता क्या है, जब हम पी एफर्ट अप्लाइड करते हैं तो ये टू एक्स डायरेक्शन मूव करती है, और जो हमारा लोड है वह कितना मूव करता है, एक्स डायरेक्शन में मूव करता है। कहने का मतलब ए वन से वो ए के डिस्टेंस पे आ जाता है। ओके, देखो और एक चीज, जो हमारा यहाँ टेंशन है टी, वह किसके बराबर है, पी के बराबर होगा, इफर्ट और टेंशन के बराबर होगा। तो एक चीज मैंने आपको और बताया था, अगर मैं इस पॉइंट के लिए रिएक्शन के लिए फाइंड करूं, ये टी ये T, R equal to T plus T, क्योंकि पी प्लस डब्ल्यू होता है तो रिएक्शन हमारा टू टी आएगा। ओके, तो इसलिए इस रिएक्शन को मैंने ऑलरेडी यहाँ जो हमारा टेंशन हमें फाइंड हो रहा था इस पॉइंट पे, इसलिए मैंने इसको टू टी कंसिडर कर दिया। ओके, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। देखो दोस्तों, यहाँ तक समझ में आ गया। अगर मैं बात करूं for equilibrium condition at point A के लिए, इस पॉइंट के लिए अगर मैं बात करूं, अगर यहाँ मैं डब्ल्यू को फाइंड करूं, डब्ल्यू को, तो क्या हो जाएगा, T plus T, T plus T किसके बराबर होगा, ये टू टी हो जाएगा। यानी कहने का मतलब, और डब्ल्यू बराबर कितना आया, टू टी आ गया। और मैंने बताया था जो हमारा टी है वो पी के बराबर है इस कंडीशन के लिए, तो यहाँ मैं ऑलरेडी लिख सकता हूं two P, W equal to two P. हम कहते हैं कि जो हमारी Movable pulley होती है उसमें जो हमारा मैकेनिकल एडवांटेज होता है वह दो होता है, ये आपको पता है। कैसे निकल के आता है वो देख लो। ये अब देखो जो हमारा मैकेनिकल एडवांटेज है वह क्या होता है, डब्ल्यू अपॉन पी। अब जो हमारा डब्ल्यू है वह कितना है, टू पी के बराबर है, टू पी के बराबर, और ये हमारा पी है, यानी कहने का मतलब जो हमारा मैकेनिकल एडवांटेज हुआ गया ना, कितना आ गया, दो। इस तरीके से हमारा दोस्तों निकल के आता है मैकेनिकल एडवांटेज। इसी कंडीशन में हम बात करते हैं वेलोसिटी रेशियो के लिए कि आखिर वेलोसिटी रेशियो Movable pulley के लिए क्या होगा। अगर हम बात करें इस पी के लिए, जब ये मूव करता है, इसमें इफर्ट अप्लाइड करते हैं तो ये कितना मूव करता है, टू एक्स, यानी इस पी से पी वन की दूरी पे आ जाता है, ये टोटल कितना हो जाता है, टू एक्स हो जाता है। ओके, ये टू एक्स हो जा रहा है। इस कंडीशन में जो हमारी पुली ए है वह मूव करती है ए से ए वन के लिए, ए से ए वन के लिए मूव करती है, ये हमारी Movable pulley है, वो भी कितना मूव कर रही है, एक्स, एक्स मूव कर रही है। तो इस कंडीशन में हम देखते हैं जो हमारा वेलोसिटी रेशियो क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट मूव बाय एफर्ट क्या होता है, displacement डिस्प्लेसमेंट मूव्ड किसके द्वारा, बाय एफर्ट, और क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट मूव्ड बाय वेट। यही होता है ना हमारा फॉर्मूला, किसके लिए, वेलोसिटी रेशियो के लिए। आप देखो एफर्ट के द्वारा कितनी डायरेक्शन मूव हो रही है, टू एक्स, और वेट कितना मूव हमारा हो रहा है, एक्स। तुम्हारा वेलोसिटी रेशियो कितना आ गया, वेलोसिटी रेशियो आ गया ना हमारा कितना, टू आ गया। हम Movable pulley के लिए हमारा क्या होता है, जो हमारा मैकेनिकल एडवांटेज होता है और वेलोसिटी रेशियो होता है वो हमेशा टू होता है। ये बात आपको दोस्तों याद रखना है। और अगर हम बात करें फिक्स के लिए, उसमें क्या होता है, जो हमारा मैकेनिकल एडवांटेज होता है और वेलोसिटी रेशियो होता है वह एक होता है। Thank you watching this video दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट जरूर करें।